हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. दोस्तों आज हम यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे माइक्रोप्लास्टिक के ऊपर, क्विकली देखेंगे प्रीलिम पर्सपेक्टिव। ठीक है जी, यहाँ पे अगर आप टॉपिक देखोगे, टॉपिक के अंदर है in penguins on Everest human blood, यहाँ पे माइक्रोप्लास्टिक पाया गया है। ठीक है, ये UPSC पूछ सकती है आपसे, तो इसके बारे में बात करेंगे। पहले अभी रिसेंटली एक स्टडी हुई, उसने ब्लड सैंपल चेक किए तो वहाँ पे ब्लड के अंदर माइक्रोप्लास्टिक पाया गया। कौन कौन से हैं, अगर मैं बोलूँ कुछ सैंपल के अंदर, अराउंड वन थर्ड सैंपल के अंदर यहाँ पे पेट प्लास्टिक पाया गया। ठीक है दोस्तों, इट जो ड्रिंकिंग बॉटल के अंदर जिससे बनती है, तो इट मीन्स के कहीं ना कहीं पानी पीते हैं, उसमें छोटे छोटा जो पार्टिकल है वो बॉडी के अंदर गए हैं। दूसरा है पॉलीस्टायरीन। पॉलीस्टायरीन जो अपना आप देखते हो, जो डिस्पोजेबल प्लेट्स होती है ना वाइट कलर की, अगर आप देखोगे तो आपको बहुत बार यूज़ होती है इधर उधर फंक्शन वगैरह के अंदर, वो बॉडी के अंदर पाया गया। इट मीन्स कि कहीं ना कहीं वो भी बॉडी के अंदर जा रहा है। इसके अलावा कुछ सैंपल के अंदर पॉलीइथाइलिन पाया गया है, पॉलीइथाइलिन। ठीक है जी, ये तो प्लास्टिक जो कैरी बैग है वो उनके अंदर उन, वो यूज़ होते हैं, मतलब इससे वो बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे एक तो ये, क्योंकि अभी रिसेंटली UPSC ने क्वेश्चन पूछा था भाई, वहाँ पे नाम पूछ लिया कि इससे इसका यूज़ क्या होता है, किसके अंदर यूज़ होता है, तो आपको थोड़ा सा ये ध्यान देना क्योंकि अब तो ये न्यूज़ के अंदर है, तो थोड़ा UPSC इसके अंदर थोड़ा डिटेल में जा सकती है। माइक्रोप्लास्टिक क्या होते हैं दोस्तों, अगर आपने प्लास्टिक देखा होगा बहुत बड़े प्लास्टिक होते हैं, लेकिन विद द टाइम ये डिग्रेड करते रहते हैं। अगर इनका साइज पाँच एम एम से नीचे होगा तो इसको हम माइक्रोप्लास्टिक की कैटेगरी के अंदर डालते हैं। लेकिन यहाँ पे एक ध्यान देना है कि क्या ये डिग्रेड होकर ही सिर्फ बनते हैं या कुछ मैन्युफैक्चर्ड भी होते हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। अब ये कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं, यहाँ पे यहाँ पे हमें दुनिया दिखती है दोस्तों, वर्ल्ड के ओशियन के अंदर, एयर के अंदर, सभी जगह पे हैं। मोस्टली ये बोलते हैं कि ये इनविजिबल टू नेक्ड आई है, बहुत ही स्मॉल पार्टिकल होते हैं। माइक्रोप्लास्टिक दो सोर्स से आ सकते हैं, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। एक हो सकता है कि आप इंटेंशनली मैन्युफैक्चर करो, दूसरा हो सकता है कि जो मेजर मैक्रोप्लास्टिक है वो विद द टाइम डिग्रेड करें और स्मॉल के अंदर कन्वर्ट हो जाए, है ना। जो हम इंटेंशनली मैन्युफैक्चर करते हैं उनको ज़्यादातर हम माइक्रोबीड का नाम भी देते हैं, माइक्रोबीड्स का नाम भी देते हैं। अब ये कहाँ यूज़ होता है, ये होता है अपना कॉस्मेटिक के अंदर, आप टूथपेस्ट के अंदर देख लो, आप फेशियल वगैरह जो भी आप क्रीम वगैरह यूज़ करते हो, इधर अपना स्क्रबर वगैरह है ना, तो स्क्रब वगैरह उनके अंदर ये यूज़ होता है ताकि एक रोटेशनल मूवमेंट दे, जब आप बॉडी के ऊपर लगाते हो, है ना, चमकती त्वचा तभी तो आती है, है ना। तो अगर वो रोटेशनल नहीं होगा वो तो छिल जाएगा, है ना, तो इसीलिए दोस्तों ये दिया जाता है। लेकिन जब आप मुँह धोते हो तो फिर काम ख़राब होता है, इसीलिए कभी कभी धोया करो, है ना, कि भाई वहाँ पे वो सारा पानी के अंदर चला गया, वहाँ से पोल्यूशन होता है, उससे बहुत ज़्यादा एनिमल स्पीसीज के अंदर चला जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा फॉरेन कंट्री के अंदर तो बहुत बड़ा कंसर्न है, है ना। तो यहाँ अपने वाले तो चलो ऐसे ही बैठे रहते हैं, UPSC की तैयारी कर रहे हैं, वहाँ पर मुँह कहाँ धोना है। तो सेकंड है कि वो बिगर प्लास्टिक वो डिग्रेड होकर छोटा छोटा बन गया, तो that is also part of micro plastic. तो वो क्या क्या होता है कि जैसे हमने बहुत बार देखा कि सी के अंदर बहुत इतना प्लास्टिक जा रहा है, अपना रिवर बॉडीज़ के अंदर इतना प्लास्टिक जा रहा है, तो वो विद द टाइम डिग्रेड होता है और वो पूरा फूड चेन का पार्ट बन जाता है। ये हो गया। अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों, why are they all over planet, ठीक है, इंक्लूडिंग our blood. ठीक है, ये क्यों है कि भाई हर जगह के ऊपर इनकी क्यों चर्चा है, है ना। ये इसलिए है कि एयर, वाटर, रिमोट एरियाज है ना, अगर आप देखें लाइट है, इनका वेट लाइट है तो ये इजीली ट्रेवल करते हैं, ठीक है दोस्तों। रिसेंटली अगर मैं बात करूं 2020 की, तो यहाँ पे माउंट एवरेस्ट के वहाँ पे भी देखे गए, तो ये देखो यहाँ पे पहुँच गए। पेंगुइन इन अंटार्कटिका यहाँ पे भी देखे गए, तो ये तो हर जगह है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। अब या क्या ये डेंजरस है? हालांकि बहुत सी स्टडी चल रही है कि यह ह्यूमन बीइंग के लिए क्या इनका इंपैक्ट हो सकता है। जैसे ब्लड के अंदर है, ब्लड के अंदर हो सकता है कि ब्रेन के अंदर चले जाएं या कहीं ऑर्गन के अंदर चले जाएं विद द टाइम, तो उनका क्या इंपैक्ट होगा वो तो देखने वाली बात होगी। लेकिन यहाँ पे ये स्टडी बोलती है harmful to various species like mussel and fish, है ना, तो म्यूसल्स सॉरी, तो इनके लिए तो हार्मफुल है, लेकिन यहाँ पे ह्यूमन के लिए हार्मफुल है या नहीं है ये अभी डिबेटेबल है, तो इसके ऊपर हम कुछ कह नहीं सकते। Microplastic listed on cosmetic ingredient बहुत से हैं, एक है पॉलीमिथाइल मेथ एक्रिलेट दोस्तों, ये अलग अलग जैसे डेंटल डेंचर होता है उसके अंदर यूज़ होता है, ऑटोमेटिव इंडस्ट्री के अंदर यूज़ होता है। इसके अलावा बाथ टब हो गया है ना, ग्लेजिंग हो गया, सिंक्स है, तो अलग अलग जगह पे ऊपर ये यूज़ होता है। नाइलॉन का हमें पता है, पॉलीथाइन, टेलीथाइल, पेट बॉटल्स है ना, ये पता है। पॉलीप्रोपाइलिन की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों ये प्लास्टिक फर्नीचर वगैरह या बॉटल के ऊपर ढक्कन होते हैं, है ना, तो ये आ, सारे इसके अंदर इससे बनते। तो मतलब आ, अगर कहीं कभी कहीं किसी को बोलते हैं कि यार ढक्कन है तू, तो वो क्या है, पॉलीप्रोपाइलिन, ठीक है जी। तो ये आपने ध्यान रखना है, तो इससे आपको याद रहेगा, है तो वैसे घटिया बात ही <laughs> बट याद रहेगा, ठीक है दोस्तों। सो दिस इज ऑल, मिलते हैं next time, thank you very much.